शपत फाउंडेशन भिलाई द्वारा दो फरवरी को थेंक्यू भिलाई का आयुजन किया जाना है थेंक्यू भिलाई आयुजन का ये छटवा वर्ष है शपत फाउंडेशन के संदक्षक एवंपूर्व सेजपी विरेन सत्पती ने बताया कि भिलाई इसमा सयंत्र को आरम करने के लिए भारत एवं सोवियस संग ने दो फरवरी 1955 को एग्रिमेंट में हस्ताक्षर किया था इस इतिहासिक तिथी की याद में आगामी दो फरवरी 2024 को कलम मंदिर में संधिया पांच बजे शपत फाउंडेशन द्वारा थैंक्यू भिलाई का आयूजन किया जाना है शिशत्पती ने ये भी कहा कि मीनी इंडिया के नाम से मश्चूर शहर भिलाई एक ऐसा शहर है जो सभी प्रांतों से आने वाले लोगों को दिल से अपनाया है उनको रोटी, कपड़ा, मकान एवं सम्मान दिया है बदले में हम सक्षम होते हुए भी भिलाई को क्या देते हैं हमारा मकसद है कि सब मिलकर भिलाई को एक स्वर में थैंक्यू भिलाई बोलें नमस्कार मैं बिलेंद्र सत्रपती समाजिक संस्ता सपत फाउंडेशन का संदक्षे हूं प्रतिवर्स से दो फरवरी को हम एक ठेंक्यू भिलाई का आइजन करते हैं थैंक्यू भिलाई क्यों दो फरवरी उनिस सो पच्वन को भारत और सोव्यत संग के बीच भिलाई में इस्टिप्लांट इस्थापना के लिए एग्रिवन में साइन हुआ था इन चलुआ था उस दिन को यादगार रखने के लिए हम दो फरवरी को एक ठेंक्यू भिलाई आईजन करते हैं भिलाई में जो भी जन्मा या बाहर से आकर यहां पर बसा भिलाई सहर उसको मान संवान काम मुकाम सब कुछ दिया संवान सब कुछ दिया बदले में हम सक्षम होते हुए भी भिलाई को क्या दिए तो हमारा मकसद है आईए हम सब मिल करके हमारी जनेनी भिलाई को एक बार एक स्वर में थैंक्यू बोले तो यह हमारा मकसद है थैंक्यू भिलाई का जिस तरह से नोबल प्रस्काल दिया जाते है अलग-लग विस्यों में चुनिंदा व्यक्तियों को हमारा भी यह प्रियास रहता है कि अलग-लग नोब विस्यों पर भिलाई सहर में कारिरत अनिक सज्जन जिनका काम बहुत ही नेक है समाज भी जिनका बहुत नाम है इनको हम चैनित करके उन्हें भिलाई रत्न से सम्मानिक करते हैं सच्छें महिला सगतिकरण परयावरन इत्यादी-इत्यादी इसी प्रकाड भिलाई में अनेक सामाजिक संगठन है जो ना केवल अपने समाज की लिए बल्कि भिलाई सहर के बर्चर के काम करते हैं बर्चर के हिस्सा लेते हैं बिख्यारों पढ़ हो बिध्धा स्रम में जा करके उनके लालन पालन हो इस तरह के अनिक उनका कारकर लगता है तो हम ऐसे सामजिक संस्थाओं को भी सम्मानित करते हैं तो दो फरवरी को कला मंदिर में साम साथे पांच बजे थेंक्यू भिलाई का आईजन है आप सब आईए कारकरम का अनंद लीजिए और इसमें प्रसिद्धन नाटिय निर्देशिका डाक्टर स्वनाली सक्रति द्वारा निर्देशित भिलाई की बहु एक नाक्य कारकरम है बहुत ही रोचक, बहुत बढ़िया कारक्रम है, आप सब उसका भियानन्द लीजिए, तो आप सब से मेरा आग्रह है कि दो फरवरी सामसारे पांच बजे कला मंदीर सिविक सेंटर भिलाई में आएं और थेंक्यू भिलाई में सामिलो, थेंक्यू.